नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy के इस GS बैच में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज से हम लोग शुरू करने जा रहे हैं current affairs की क्लासेस। Current affairs यानी वो सब्जेक्ट जो आपके इस परीक्षा के प्रणाली में सबसे डिसिसिव फैक्टर के रूप में सामने आता है, यानी ये तय करता है आपकी इसमें जीत को या हार को। ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसका अच्छा खासा WeightageHै। आज के अपने इस वीडियो में, जैसा कि हम लोग अपने किसी भी विषय की शुरुआत में करते हैं, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे इस विषय में किस, इस विषय से रिलेटेड कुछ ऐसी आधारभूत बातों को जो कि इस विषय का एक समग्र विश्लेषण आपके समक्ष प्रस्तुत कर सकेगा। इसमें हम लोग जानेंगे कि कौन से इससे रिलेटेड best Books हो सकती हैं, उसके साथ ही साथ इसका WeightageH कितना रहता है विभिन्न एग्जाम्स में, उसके अंतर्गत यदि हम लोग बात करें तो WeightageH में भी किस सेक्शन से ज्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं, कौन सा ऐसा सेक्शन है जिसको हम लोगों को ज्यादा बार रिवाइज करने की आवश्यकता है, किस पर हम लोगों को थोड़ा एक दो बार ही पढ़ लेंगे तो भी हमारा काम चल जाएगा, कौन बहुत कम पूछा जाता है, कौन सा सेक्शन ज्यादा पूछा जाता है, क्योंकि current affairs एक ऐसी चीज है जिसकी वजह से आपकी सफलता सुनिश्चित होती है और इसको लेकर के परीक्षार्थियों में अच्छा खासा तनाव का माहौल, डर का माहौल भी देखा जाता है। अब हम लोग इसको इतना सरल तरीके से समझने की कोशिश करेंगे जिससे आपकी जो current affairs की मैगजीन होती है वो अपने आप में लगभग उसका 60% ही हो जाएगी, घटकर रह जाएगी, क्योंकि 40% वो ऐसा आप समझिए कोई भी सब्जेक्ट होता है वो मान लीजिए इतना बड़ा सब्जेक्ट है, जरूरी नहीं है कि वो पूरा का पूरा ही हमें 10 बार रिवाइज करने की आवश्यकता हो। 10 बार आप प्रैक्टिकली पॉसिबल भी नहीं है कि आप उसको 10 बार रिवाइज कर सकें। इसलिए अच्छी स्ट्रेटजी क्या होती है कि जो उसका मोस्ट इंपॉर्टेंट पोर्शन है उसको कम से कम हम लोग 8 से 9 बार 10 बार रिवाइज करें, परंतु जो लेस इंपॉर्टेंट है या फिर जो थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट है उसको लगभग हम लोग 4 से 5 बार रिवाइज करें, 4 से 5 बार, और बाकी जो कम इंपॉर्टेंट है या जिससे प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं उनको हम लोग एक बार या दो बार इस प्रकार से ही पढ़ लें, बस सरसरी निगाह से देख लें, ताकि हम लोगों का समय बच सके। ये समय है समय बचाने का, ठीक है। और ऐसे में आपको यह समझना बहुत जरूरी है कि किसी भी सब्जेक्ट की स्मार्ट प्रिपरेशन हो कैसे सकती है। Current affairs को लेके इतना ज्यादा डर का माहौल बना हुआ है कि लोग कुछ भी पढ़ा रहे हैं, कुछ भी बेच रहे हैं और लोग उसको पढ़ने के लिए आतुर हैं। वो ये भी नहीं देखते हैं कि क्या उसमें हमारे कितने महत्व की चीज है। तो आज हम लोग बात करेंगे इस विषय से रिलेटेड हमारी ro/aro की परीक्षा में क्या भूमिका है, कितना उसका WeightageH है, कौन सी Books हो सकती हैं अच्छी, उन Books का ऑनेस्ट रिव्यू क्या हो सकता है, और उसके अतिरिक्त Daily current affairs के तौर पर हमें क्या पढ़ने, क्या समझने की आवश्यकता है, इन सभी मुद्दों पर हम लोग क्रम बाई क्रमवार तरीके से बात करेंगे। जिसमें सबसे पहले हम लोग आते हैं कि यहां पर नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो पूछे जाते हैं आपकी RO/ARO की परीक्षा में, वो क्या एक ट्रेंड है, उसको समझने के लिए हम लोग देखते हैं कि 2021 में जहां 16 प्रश्न आपके Current Affairs से पूछे जाते हैं, वहीं 2016 के री एग्जाम में 25 प्रश्न पूछे जाते हैं। उसके पहले की अगर बात करें तो 2017 में 23 प्रश्न, 2016 की निरस्त वाली परीक्षा में 15 प्रश्न और 2014 में 22 प्रश्न पूछे जाते हैं। इतना अच्छा खासा इसका WeightageHै। आप देखिए, अगर ऑन एन एवरेज की बात करें तो यहां पर लगभग 22 से 23 प्रश्न हमें ऑन एन एवरेज दिखते हैं, जो कि इस Current Affairs वाले पोर्शन से ही रिलेटेड होते हैं, डायरेक्टली रिलेटेड होते हैं। इससे इनडायरेक्टली रिलेटेड की यदि बात करें तो इसमें 3 से 4 प्रश्न और बढ़ भी सकते हैं। ठीक है, अब देखिए यहां पर 22 से 23 प्रश्न की अगर हम लोग बात करें तो ये लगभग उसी के समतुल्य है जितना आपका हिस्ट्री से आता है। RO/ARO की परीक्षा में हिस्ट्री से भी लगभग 22 से 23 प्रश्न ही पूछे जाते हैं। ज्योग्राफी की यदि हम लोग बात, बात करें तो ज्योग्राफी में इंडियन ज्योग्राफी से आपके जहां 14 से 15 प्रश्न पूछे जाते हैं, वहीं वर्ल्ड ज्योग्राफी से आपके करीब 6 से 7 प्रश्न पूछे जाते हैं। यानी हिस्ट्री और ज्योग्राफी ये दोनों subjects से जितना WeightageHota है, हिस्ट्री का WeightageHo 20-22 नंबर का, ज्योग्राफी का WeightageHo 20-22 नंबर का, इन दोनों को पढ़ने का WeightageHo जो है वही आपका Current Affairs का भी WeightageHo है। इससे हमें ये एक बात समझ में आती है कि जहां हम लोग हिस्ट्री को पढ़ने बैठते हैं, कोई भी व्यक्ति यदि GS पढ़ने की शुरुआत करता है तो वो सबसे पहले अमूमन हिस्ट्री उठाता है और हिस्ट्री पढ़ते पढ़ते ही उसको 6 महीना हो जाता है। अगर आप पहली बार ढंग से हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, स्पेशली अगर लोक सेवा आयोग के एग्जाम्स की बात करें तो आपको लगभग 6 महीना उसमें लग जाता है, अगर आप सही दिशा में नहीं मतलब रह के पढ़ रहे हैं तो। तो आप सोचिए 6 महीना आपका हिस्ट्री जैसा पोर्शन ले लेता है और लगभग 3 से 4 महीना ज्योग्राफी ले लेता है। जबकि यहां पे Current Affairs, Current Affairs में आपको हिस्ट्री की तरह 4-4 Books पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। आपको पतली सी मैगजीन में केवल आ, मतलब जो आती हैं मैगजीन्स उनमें आप देखें तो कुछ ही पेजेस जो बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं उनको यदि आप समझ लिए कि हर मैगजीन में कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट पेपर्स रहते हैं, कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट पेजेस रहते हैं, तो आपकी वो मैगजीन भी अपने आप में हल्की हो जाती है। दूसरी बात, ये इतनी ज्यादा बल्कि नहीं होती है जितनी कि हिस्ट्री और ज्योग्राफी। तो यानी कि 20, 22, 23 नंबर का आपको स्कोर करना है 140 में, 40 में अगर आप 20 नंबर आपको यहां पे सीधे सीधे मिल रहे हैं तो मतलब इसको हमें सीरियसली लेने की आवश्यकता है, परंतु इससे बहुत ज्यादा भय खाने की भी आवश्यकता नहीं है। जरूरत है तो एक अच्छी स्ट्रेटजी को समझने की कि इस विषय को हम लोग तैयार कैसे कर सकते हैं। और जब आप लोग प्रीवियस ईयर कोई भी विषय को यदि तैयार करना है तो मैं आपसे पहले भी कह चुका हूं, आपको कहीं कुछ देखने की आवश्यकता नहीं है। आप केवल सिलेबस देखिए कि सिलेबस में क्या लिखा हुआ है, और सिलेबस के बाद बिना कहीं भटके हुए आप सीधे पीवाईक्यू पर नजर डालिए। पीवाईक्यू, ये दोनों चीजें आपके इतनी ज्यादा महत्व की हैं कि इसके बाद आपको कोई YouTube channel, कोई फेसबुक ग्रुप, कोई कुछ भी फॉलो करने की अतिरिक्त आवश्यकता नहीं होगी अगर आप इसका सही एनालिसिस कर सकें। यद्यपि हर कोई इतना सक्षम नहीं होता है कि वो पीवाईक्यू वगैरह का सही एनालिसिस कर सके, इसी वजह से कुछ लोग उसका दुरुपयोग करते हैं और कुछ लोग उसको सदुपयोग भी करते हैं दूसरों की हेल्प के लिए। यहां पर हम लोग बात करें तो थोड़ा सा पीवाईक्यू का एनालिसिस, ट्रेंड एनालिसिस वो हम लोगों ने भी अपने स्तर पर करते रहते हैं। उसमें हम लोग जो देखते हैं उसके हिसाब से ये समझ में आता है कि इसमें जो सबसे ज्यादा महत्व की चीज पूछी जाती है आपके Current Affairs की, यदि आपकी मैगजीन है उस मैगजीन को आप लाइए, उसमें सबसे ज्यादा जो महत्व की चीज होती है वो होती है राष्ट्रीय घटनाक्रम। राष्ट्रीय घटनाक्रम सर्वाधिक महत्व की चीज होती है। आप कहेंगे तो हमको भी पता है, जी पता हो सकता है, लेकिन इसमें हम लोग बात कर रहे हैं लॉजिक्स के हिसाब से, तर्कों के हिसाब से। जब भी आपका ये सब्जेक्ट शुरू होगा, अगर हम लोग स्पेशली बात करें राष्ट्रीय की, तो राष्ट्रीय में आपका 2021 में पूछे गए हैं 10 प्रश्न। आप सोचिए 10 प्रश्न 2021 में पूछे गए हैं। 2016 की निरस्त, सॉरी 2016 का जो री एग्जाम हुआ उसमें ये 11 प्रश्न पूछे गए हैं। तो वहीं उसके पहले आप देखेंगे 2014 में तो ये हद ही हो गई, 19 प्रश्न पूछे गए हैं राष्ट्रीय घटनाक्रम से। आप सोचिए टोटल 22 या 23 प्रश्न पूछे गए, उसमें से 19 प्रश्न केवल राष्ट्रीय घटनाक्रम से। तो इसका मतलब प्रश्नों का एनालिसिस करने का मतलब हमें यह समझ में आता है कि राष्ट्रीय घटनाक्रम को हमें सर्वाधिक तवज्जो देना है, ठीक है। उसके बाद अगर देखें तो आर्थिक पक्ष, आर्थिक में हम लोगों ने देखा था, आर्थिक में हम लोगों ने देखा था कि जब हम लोग अभी अपने पिछले वीडियो में हम लोग एक में बात कर रहे थे कि विभिन्न विषयों से कितना इंपॉर्टेंट उसका WeightageRaहता है ro/aro की परीक्षा में, तो वहां पर हम लोगों ने देखा था कि इकोनॉमी सब्जेक्ट का लगभग सात से आठ प्रश्न या नौ प्रश्न लगभग आपका WeightageRहता है। और उस सात से आठ प्रश्न में भी यदि आप प्रश्नों की प्रवृत्ति पर गौर करेंगे तो आप पाएंगे कि लगभग तीन से चार प्रश्न ऐसे होते हैं जो कि आपके Current Affairs से डायरेक्टली रिलेटेड होते हैं। तो अब आप समझिए कि यहां पर आर्थिक पक्ष में भी आपका अच्छा खासा WeightageRहता है, परंतु यह उतना नहीं होता जितना राष्ट्रीय का। तो राष्ट्रीय से कम रहता है आर्थिक पक्ष का, उससे कम रहता है अंतरराष्ट्रीय का।
अंतर्राष्ट्रीय में भी यदि हम लोग थोड़ी बहुत एनालिसिस करें, वैसे तो आपका क्या रहेगा कि जब भी ये कोई भी सब्जेक्ट शुरू होगा, आर्थिक पक्ष हम लोग शुरू करेंगे या फिर अंतर्राष्ट्रीय शुरू करेंगे हर महीने दर महीने के हिसाब से, तो वहां पर हम लोग इसमें प्रश्नों के माध्यम से समझेंगे कि इसमें क्या चीज है, किस प्रकार का ट्रेंड चल रहा है, किस प्रकार के प्रश्न आजकल पूछे जा रहे हैं। इन सभी को हम लोग बाकायदा अध्ययन करेंगे, उनके प्रवृत्तियों या प्रकृतियों का निर्धारण करेंगे। परंतु अभी के लिए आप इतना समझ लिए, अंतर्राष्ट्रीय में जैसे बात करें तो आजकल इससे प्रश्न जो है वो बहुत मतलब अधिक तो नहीं पूछे जा रहे हैं। एक दिवसीय परीक्षाओं में आपके जो इंडेक्सेस पूछने की परंपरा है वो वैसी ही जारी है, परंतु पिछले कुछ सालों से, लगभग दो तीन वर्षों से ऐसा देखा जा रहा है कि इंडेक्सेस से रिलेटेड यूपीपीएससी की परीक्षा में बहुत ज्यादा प्रश्न नहीं पूछे जा रहे हैं। पहले एक समय पर बहुत पूछे जाते थे, डायरेक्ट प्रश्न पूछे जाते थे, आजकल इसमें यदि पूछा भी जा रहा है तो उसको काफी कठिन बना दिया जा रहा है। तो इन सब प्रवृत्तियों का हम लोग अध्ययन करेंगे, उसके बाद देखेंगे वैज्ञानिक आधार, यदि वैज्ञानिक घटनाक्रम को हम लोग समझते हैं तो यहां पर प्रश्न इस समय ro/aro की परीक्षा में वो नहीं पूछे जा रहे हैं, मतलब बहुत कम पूछे जा रहे हैं। स्पेशली यदि आप देखेंगे सैन्य अभ्यास या फिर कभी कोई ऐसा पीएसएलवी वगैरह से कुछ लॉन्च कर दिया, वो सब चीजें कभी कभार पूछी जा रही हैं। सैन्य अभ्यास जरूर एक ऐसी चीज है जो कि आपको एक पेज में दिया रहता है और उसको आपको याद करना रहता है। तो जो चीजें बहुत ज्यादा महत्व की हैं वो आपको जब आपका वैज्ञानिक घटनाक्रम शुरू होगा उसमें अलग से बता दिया जाएगा कि ये ज्यादा महत्व की है, ये कम महत्व की है। उसके बाद आपका काम है कि आप समझ लीजिए कि ज्यादा किसको रिवाइज करना है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी हम लोग यही चीज करेंगे, जब भी इसको शुरू करेंगे प्रश्नों के हिसाब से एनालाइज करके देखेंगे कि किस प्रकार के प्रश्न यहां पर आजकल पूछे जा रहे हैं। बात करते हैं अगर आ, कि इसको हम लोग तैयार कैसे करेंगे, तो यहां पर जो राष्ट्रीय और आर्थिक वाला पक्ष है इसको तो हम लोग नेसेसरली जो best Books मानी जाती हैं उन सभी best Books से आपका मटेरियल कंपाइल करके उसके बाद उनमें रिपीटिशन को हटा करके फिर ये मैटर आपका कंपाइल किया जाएगा। इसलिए आपको कौन सी Books पढ़ने की आवश्यकता है, तो कोई भी बुक पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। जो भी लोग हमारा कोर्स लिए हुए हैं उनको कोई भी बुक पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। जो नहीं लिए हुए हैं उनके लिए यदि हम लोग बात करें तो आपको घटना चक्र की बुक जो मंथली मैगजीन आती है वो अपने आप में अच्छी होती है। घटना सार की मैगजीन इधर हाल फिलहाल में लगभग पांच से छह साल हो गए इनको प्रकाशित करते हुए, काफी अच्छी मैगजीन के तौर पर यह उभरी है। बहुत जल्दी इसने बहुत बड़ी मार्केट कवर कर ली है। और घटना चक्र में जैसे हम लोग देखते हैं कि कोई भी चीज को थोड़ा ज्यादा डिटेल में समझाया जाता है, घटना सार में वो चीज हमें नहीं दिखने को मिलती है, मतलब टू the point वहां पर चीजें ज्यादा रहती हैं।
उसके अलावा यदि आप देखेंगे तो दृष्टि आईएएस की मैगजीन एक आजकल इनकी वैसे दो मैगजीन आती है, एक आती है डीकैट के नाम से, दृष्टि Current Affairs टुडे के नाम से, ठीक है, और दूसरी आती है दृष्टि जो पीसीएस के लिए स्पेशली निकाली गई है, दृष्टि Current Affairs करके, वो राज्य स्तरीय परीक्षाओं के लिए ही निकाली गई है। तो इसमें जो राज्य स्तरीय परीक्षाओं के लिए निकाली गई है वह भी मैगजीन इस समय काफी लोग प्रेफर कर रहे हैं। RO aro के लिए भी वो मैगजीन अपने आप में अच्छी है, परंतु यदि हम लोग बात करें घटना चक्र और घटनासार की तो ये अभी ज्यादा ट्रस्टेड के रूप में हमारे सामने आती हैं। हालांकि इसकी भी अपनी मार्केट धीरे धीरे क्रिएट हो रही है क्योंकि ये एक बड़े ब्रांड से जुड़ी हुई मैगजीन है, ठीक है। अब घटना चक्र और घटनासार में भी यदि हम लोग देखें तो घटना चक्र में थोड़ा सा चीजों को ज्यादा आ, मतलब दिया रहता है, अच्छे से समझाया रहता है, परंतु घटनासार में चीजें टू द पॉइंट रहती हैं। आ, बात केवल RO/aro की नहीं है, अगर RO/aro के साथ में आप कोई और भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, मान लीजिए कि आपका नीचे लगभग RO/aro के समतुल्य ही है, मतलब जैसे आप अगर बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं या फिर आप पीसीएस की, यूपी पीसीएस की तैयारी करना चाहते हैं, तो इन सभी में आप देखिए जहां जहां पर भी एमसीक्यू लेवल की परीक्षा है, एमसीक्यू बेस्ड अगर आपका पेपर है तो वहां पे ये तीनों मैगजीन समान रूप से उपयोगी होंगी। परंतु यदि रिटन एग्जाम की बात करें यूपी पीसीएस की स्पेशली, तो वहां पर ये मैगजीन थोड़ी कम इंपॉर्टेंट की है, परंतु एमसीक्यू बेस्ड में इसके अपना कोई सानी नहीं है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को इनमें से कौन सी मैगजीन लेने की आवश्यकता है तो वो मैंने आपको बता दिया, कोई भी नहीं मैगजीन लेनी है, ठीक है, क्योंकि इसी से मैटर कंपाइल किया जाएगा। मैं कोई अपनी तरफ से Current Affairs को बहुत ज्यादा ऐसा नहीं है कि मैं एकदम क्रिएट कर रहा हूं और उसको मैं फॉलो कर रहा हूं सारी चीजें, बल्कि मैं खुद इन्हीं में से, इनमें भी कई सारी चीजें ऐसी होती हैं जो कि आपके एग्जाम से रिलेटेड नहीं होती हैं, जो फालतू किस्म की होती हैं। अब देखिए, कोई भी बुक यदि बनाई जाती है, Books और नोट्स में यही अंतर होता है, बुक कोई भी बनाई जाती है तो उनमें सभी तथ्यों को डालना उनकी मजबूरी होती है, ठीक है, उनको हर चैप्टर्स डालना है। परंतु जब कोई नोट्स बनाए जाते हैं तो वो इस दृष्टि से नहीं बनाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो उसी एग्जाम के स्पेसिफिक नोट्स बनाए जाते हैं। बुक में क्या रहता है कि उनको वही बुक हर एग्जाम के लिए वो उपयोगी होती है। मान लीजिए अगर कोई बुक बनाएगा तो केवल RO के लिए नहीं, बल्कि वो पीसीएस के लिए भी बना रहा है, बीओ के लिए भी बना रहा है, अन्य एक दिवसीय परीक्षाओं के लिए बना रहा है। तो ये जो मैगजीन बन रही है आपकी उसी परिप्रेक्ष्य में बन रही है, जबकि जो नोट्स बनाए जाते हैं वो केवल उस परीक्षा को केंद्र में रखकर बनाए जाते हैं। तो वहां पर हम लोग केवल उस परीक्षा के प्रणाली का अध्ययन करना हमारे लिए ज्यादा महत्वपूर्ण होता है, और उसको यदि हम लोग अच्छे से अध्ययन कर लिए तो निश्चित तौर पर हम लोग इन सभी Books को ये समझ पाएंगे कि उसमें क्या चीजें ज्यादा महत्व की हैं पढ़ने लायक, ठीक है। तो वो सभी बातें आप लोगों को यहां पर कराई जाएंगी। उसके बाद यदि बात करें कि मस्ट कवर में कुछ चीजें आती हैं, यानी कुछ पोर्शन ऐसे भी हैं Current Affairs के जो कि आपको बिल्कुल भी छोड़ने नहीं है, बिल्कुल भी नहीं छोड़ने हैं, क्योंकि ये ऐसे होते हैं जिसमें आपको पढ़ना केवल इतना है और आएगा इतना, ये निश्चित है, निश्चित है एकदम कि इतना आएगा ही। तो सोचिए आपको अगर एक ही दो पेजेस से, हो सकता है एक दो पेजेस या चार पेजेस, इतने ही से यदि आपको निश्चित है कि दो चार नंबर का प्रश्न आ रहा है तो उसको तो कदापि ना छोड़िए, ठीक है। उसमें अगर हम लोग देखें तो खास तौर पे जो संक्षिप्तियों वाला पोर्शन होता है, यानी जिसमें खेल पुरस्कार, पुस्तकें, योजनाएं, नियुक्तियां, निधन, ये सभी चीजें आती हैं। हालांकि निधन वाला कोई ऐसा यूपीपीसीएस या RO/ARO में नहीं पूछा जाता है, परंतु फिर भी नियुक्तियां हुई, ये पुरस्कार, खेल, ये सभी हुए, तो ये अपने आप में महत्वपूर्ण हो जाते हैं। क्यों महत्वपूर्ण हो जाते हैं? क्योंकि इसमें आपको पढ़ना है। जैसे मान लीजिए खेल वाला ही देख लें तो खेल वाले में आपको मुश्किल से दो या तीन पेजेस में आपके सारे इंपॉर्टेंट खेल कंप्लीट हो जाएंगे। पुरस्कार का देखें तो एक या दो पेजेस में सारे इंपॉर्टेंट पुरस्कार कंप्लीट हो जाएंगे। लेकिन इससे आपको ताजुब होगा, हर वर्ष कम से कम एक प्रश्न तो आता ही है, हर वर्ष आता है। आप सोचिए हर वर्ष ये आता है। लेकिन अगर हम लोग स्पेसिफिकली बात करें तो रुकिए मैं आपको डेटा के हिसाब से भी बता दे रहा हूं कि ये आ, खेल से यदि हम लोग बात करें तो खेल से आपका 2017 में केवल खेल से आपके पांच प्रश्न पूछे गए हैं। पांच प्रश्न 2017 में, आप जाके पेपर देख लीजिएगा। पुरस्कार की यदि बात करें तो पुरस्कार वाले में आपके 2016 में छह प्रश्न पूछे गए हैं। सोचिए 2016 में छह प्रश्न पुरस्कार से पूछ लिए गए हैं। चूंकि यूपीपीएससी की परीक्षा थोड़ी सी आ, मतलब ऐसी भी होती है कि वो सरप्राइज भी आपको कर सकती है, तो ये कुछ वैसे ही सरप्राइजिंग एलिमेंट है। आप सोचिए, मतलब ये ऐसी चीजें हैं जो कि आपके दो या तीन पेजेस में कंप्लीट होती हैं, परंतु इससे श्योर है कि आपको कम से कम एक नंबर तो मिलेगा ही, प्रतिवर्ष ऐसा देखा जाता है। जबकि कभी-कभी आपको पांच से छह प्रश्न भी मिल जाते हैं। तो इसलिए इन एंगल को, संक्षिप्तियां वगैरह हैं, इसको तो आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, ठीक है। उसमें भी क्या चीजें महत्व की हैं, लास्ट के पेजेस आप देखेंगे, स्पेशली अगर बात करें घटना चक्र के, तो वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं, ठीक है। लेकिन उसमें कुछ कुछ अवार्ड्स हैं जो कि बार बार पूछे जाते हैं, उन सभी को आपको ज्यादा रिवाइज करना है। इस तरह से आपको कुछ आ, अपना पैटर्न समझना है, जो कि हम लोग हर क्लास की शुरुआत में आपको बताएंगे कि कौन सा पैटर्न लागू होता है किस सब्जेक्ट, किस स्पेसिफिक सेक्शन में। आपकी जो क्लासेस हैं उससे जुड़ी बुनियादी बातें भी बता दी जाए कि ये क्लासेस आपकी कंडक्ट होंगी हर मंडे को, हर वेडनेसडे को और हर फ्राइडे को। इस प्रकार से हम लोग कंडक्ट करेंगे। और यहां पर जो एक हम लोग नया इनिशिएटिव शुरू कर रहे हैं, यह आपको क्लास की शुरुआत में नहीं बताया गया था।
हम लोग बस ये देखते हैं कि हमारे स्टूडेंट्स का बेनिफिट कैसे होना चाहिए। उसमें हम लोग ये नहीं देखते हैं कि इसके लिए हमें कॉस्टिंग क्या आएगी, वो कॉस्टिंग हम लोग बाद में एनालाइज करते हैं, ठीक है। यहां पर हिंदी की जब हम लोग क्लासेस शुरू किए थे तो हिंदी में भी हम लोग डेली करंट डेली क्वेश्चंस देने का, 20-20 क्वेश्चन देने का हम लोग कोई वादा नहीं किए थे, ना वो हमारे जेहन में आया था। पर बाद में हम लोग को लगा कि नहीं, ये चीज करने से स्टूडेंट्स को ज्यादा फायदा होगा, तो वो हम लोग देने लगे। डेली पीवाईक्यू देने का हम लोग वादा नहीं किए थे, वो भी देने लगे। उसके बाद ऐसे ही हम लोग कुछ Current Affairs में भी करेंगे। Current Affairs के डेली प्रश्न देने का हम लोग कोई वायदा नहीं किए थे, परंतु विषय की मांग है और परीक्षा की मांग है, उसके साथ ही साथ समय की मांग है कि आप लोगों को ये प्रश्न दिए जाएं। इस वजह से ये डेली बेसिस पर आपको 10 क्वेश्चंस भी दिए जाएंगे। आपके ऐप पर ही ये होंगे, ऐप पर आपको डेली बेसिस पर 10 क्वेश्चन दिए जाएंगे और ये Daily current affairs से नहीं होंगे, ठीक है, ये Daily current affairs से नहीं होंगे, बल्कि जो भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं वो होंगे, जो कि आपके हो सकता है पिछले तीन चार पांच महीनों के भी हों, तो उनको भी यहां पर कवर कराया जाएगा। बेसिकली देखिए, Daily current affairs की यदि बात करें तो आज के समय में एक नया ट्रेंड ये चल गया है Daily current affairs का। आज से लगभग आप देखिए कि दो हज़ार पंद्रह सोलह की बात होगी कि आईएएस के लिए, यूपीएससी की परीक्षा के लिए सबसे पहले ये चीजें शुरू हुई, ठीक है। उससे पहले तो नेट वगैरह की स्पीड इतनी नहीं थी, परंतु जब जियो का रिवॉल्यूशन हुआ उस समय पे हम लोग देखते हैं कि Daily current affairs शुरू हुआ। Daily current affairs जब शुरू हुआ तो यूपीएससी के लिए सबसे पहले ये चीज शुरू हुई the Hindu the Hindu editorial के नाम से या फिर प्रीलिम्स बूस्टर के नाम से, अलग अलग न्यूज एनालिसिस के तौर पर अलग अलग प्लेटफॉर्म्स ने शुरू किया और उसको काफी सफलता मिली, क्योंकि वो उस परीक्षा की डिमांड है, उस परीक्षा के लिए आवश्यक है कि आप डेली बेसिस पर अगर Current Affairs कर रहे हैं, उनमें जो हिंदू में एडिटोरियल आ रहे हैं उसका एक डिस्कशन समझ पा रहे हैं, उसका अप्रोच क्या है वो समझ पा रहे हैं, तो आपके लिए वो बहुत अच्छा रहता है। आप यूपीएससी जैसी परीक्षा को वाकई में वो आपको लाभकारी सिद्ध होता है। पर क्या ये उतना ही इंपॉर्टेंट एक दिवसीय परीक्षाओं में भी होता है? क्या ये उतना ही इंपॉर्टेंट ro/aro के लिए भी है? क्या ये उतना ही इंपॉर्टेंट पुलिस की परीक्षा के लिए भी है? नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। आप सोचिए, प्रश्न जितने भी आते हैं वो आपके आते हैं ईयरली बेसिस पर। पूरे ईयर की जितनी भी महत्वपूर्ण घटनाएं हैं उन्हीं पर आधारित प्रश्न आते हैं। जबकि यहां पर क्या होता है कि Daily current affairs में आपका मान लीजिए 10 जून है, तो अब 10 जून को जबरदस्ती अगर कोई न्यूज नहीं भी है तो भी उनको तो वीडियो बनाना है, तो इसलिए वो लोग आधा से एक घंटा आपका कोई न्यूज ना होने पर भी, या हो सकता है केवल एक ही ऐसी न्यूज हो जिसको बेसिकली बनाने वाले लोग भी जानते हैं कि इसमें ये न्यूज आ, काम की नहीं है, नहीं आएगी, लेकिन अब चूंकि उन्हें वो वीडियो बनाना है तो इसलिए वो जबरदस्ती आपको खूब सारा फैक्ट्स बता देते हैं। समस्या केवल ये नहीं है कि आप लोग डेली एक घंटा दे रहे हैं, समस्या ये नहीं है कि आप लोग इसमें एक घंटा अपना इन्वेस्ट कर रहे हैं, बल्कि यह भी समस्या है कि आप लोग उतने ज्यादा फैक्ट्स को भी देख रहे हैं, उन फैक्ट्स को भी आप लोग याद कर रहे हैं। पीडीएफ वगैरह चूंकि आसानी से अवेलेबल करा दी जाती है तो पीडीएफ भी आप लोग उतना याद कर रहे हैं। अब होता क्या है कि ये चीजें आपको कर जाती हैं बैकफायर, मतलब वो चीज आपके लिए नुकसानदेह सिद्ध होती है। अगर खास तौर पे जो लोग भी नए तैयारी करने वाले हैं, नए तैयारी करने वालों के लिए Daily current affairs घातक सिद्ध हो सकता है, क्योंकि आपके परीक्षा की मांग तो पहली बात है नहीं। यह बात अलग है कि सब कुछ आएगा उसी से, यह बात तो मैं भी मानता हूं कि जो भी वो लोग पढ़ाएंगे उसी से सारे प्रश्न आएंगे, क्योंकि वो लोग कुछ छोड़ते ही नहीं है। ठीक है, मतलब रद्दी से रद्दी न्यूज को भी अपने Current Affairs में शामिल कर लेते हैं। मैं किसी की भी बुराई नहीं कर रहा हूं, ठीक है, और मैं ये बहुत बड़ी बात कह रहा हूं, बहुत बड़ी बात कह रहा हूं, लेकिन पूरी ईमानदारी के साथ ये बात कह रहा हूं कि Daily current affairs वो इस एग्जाम के लिए नहीं यूजफुल है, कोई भी एक दिवसीय परीक्षा के लिए नहीं यूजफुल है। अगर आप तैयारी कर रहे हैं पीसीएस मेंस, सॉरी पीसीएस स्तर की, यानी जो आपका जिसमें रिटन एग्जाम होता है उसकी, या फिर यूपीएससी की, तब आप लोग Daily current affairs देखिए, वहां पर यह लाभकारी सिद्ध हो सकता है। परंतु यदि आप उससे नीचे किसी एक दिवसीय परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं जिसमें एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम है, ro/aro में आपका क्या है, ro/aro में आपका एमसीक्यू बेस्ड ही है, प्री भी और मेंस भी दोनों ही में ही एमसीक्यू के आधार पर आपको पास करना है। वहां पर यह Daily current affairs इंपॉर्टेंट नहीं है। वो इसलिए नहीं इंपॉर्टेंट है, अब चूंकि वो लोग डेली इतना इतना आपको मटेरियल देंगे तो प्रश्न तो सारे इसी में से आएंगे, निश्चित तौर पे इसी में से आएंगे, परंतु इसके साथ में ये जो सारी चीजें हैं, ये जो आप लोग पढ़ रहे हैं, ये आपका समय जाया कर रही हैं। और ये समय है आपको ये समझने का कि आपके लिए क्या चीजें ज्यादा जरूरी है, आप केवल उस पर ध्यान दीजिए। ये जो जितनी भी अतिरिक्त चीजें हैं इनको काटिए यहां से, इन पर समय अपना बचाइए। हां, अगर किसी का सिलेबस पूरा हो गया है तो फिर वो निश्चित तौर पर इन पर भी जा सकता है और Daily current affairs को पढ़ के उसको कुछ चीजें रिवाइज कर सकता है। अब होता क्या है कि इन Current Affairs में कुछ जो अच्छे टीचर हैं, काफी प्रतिष्ठित टीचर हैं, वो क्या करते हैं कि उसमें उससे रिलेटेड कई और भी बातें बता देते हैं जो कि आपका GS का सेक्शन है, वो आपका तब इंपॉर्टेंट है जबकि आप GS का पूरा पढ़ चुके हो, उसको केवल आप रिवाइज करना हो, तब तो आप इस प्रकार के वीडियोस देख करके उससे अपना लाभ ले सकते हैं। परंतु अगर आप अभी GS पढ़ने की प्रक्रिया में, अभी आपने केवल हिस्ट्री कंप्लीट कर दी है, ज्योग्राफी पढ़ी ही नहीं है, पॉलिटी पढ़ी ही नहीं है, तो आप Current Affairs का करेंगे क्या?
तो इसलिए उतनी ज्यादा Current Affairs, इतना ज्यादा जो डेटा है उसको अपने दिमाग में जबरन मत भरिए, केवल उतने को ही देखिए जो आपकी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है। और जब आपका ईयरली परीक्षा होती है, ईयरली परीक्षा में आप सोचिए डेली की 10-10 20-20 न्यूज और उससे रिलेटेड एक न्यूज होती है, उससे रिलेटेड आपको 10 डेटा यहां पर दे दिए जाते हैं। तो आप सोचिए पर डे का अगर 100 डेटा या फिर साठ सत्तर डेटा 80 डेटा भी यदि आपको दिया जा रहा है कि उन्नीस सौ उनसठ में सेंट्रल विजिलेंस कमीशन की स्थापना हुई, मान लीजिए ऐसा कुछ डेटा दिया गया कि उन्नीस सौ चौवन में इसकी स्थापना हुई, तो फिर आपको वो रट रहे हैं आप, क्यों? क्योंकि आज कुछ वैसा डे वे है, ठीक है, वो इंपॉर्टेंट है कि नहीं? क्या कभी ऐसा प्रश्न पूछा गया है? अगर आपको जरा सा भी मेरी बातों पर संदेह हो, आप केवल और केवल, क्योंकि मैं ये बहुत बड़ी बात कर रहा हूं, Daily current affairs पढ़ने से मना कर रहा हूं एक दिवसीय परीक्षाओं के लिए, बहुत अपने आप में बड़ी बात है क्योंकि सारे चैनल्स लगभग ये काम करा रहे हैं। परंतु यदि आपको जरा सा भी संदेह हो इस बात को लेकर के, तो आप एक बार पीवाईक्यू खोल लीजिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख लीजिए और उसके बाद आप इनका अच्छे से पढ़कर देख लीजिए। उसके बाद आप किसी भी चैनल पर जाके और Daily current affairs का मूल्यांकन कर लीजिए कि वो आपके लिए कितना ज्यादा उपयोगी है। प्रथम दृष्टया आपको मेरी बात गलत लगेगी क्योंकि मैं एक प्रबल धारा के विरोध में बात कर रहा हूं, परंतु इस बात में ईमानदारी है। यह बात आपको तब पता चलेगी जब आप पीवाईक्यू का अध्ययन कर लेंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, जिसको नहीं पता है कि मतलब प्रीवियस ईयर में जो Current Affairs के क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसका अध्ययन कर लेंगे। और मैं ये बात इतने दावे से इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मैंने ये वीडियोस भी देखे हैं और साथ में मैं पीवाईक्यू का अच्छा खासा अध्ययन करता रहता हूं। और जब आप लोगों का अभी ये अपकमिंग जो सेशंस होंगे उसमें अब ये चीजें शुरू होंगी तो उसमें आप देखेंगे भी हम लोग हर एक चीज को बाकायदा क्वेश्चंस के पैटर्न के आधार पर उसको पढ़ाने की कोशिश करते हैं। जो भी टीचर्स होते हैं उनके उनसे यही कहा जाता है, ठीक है। तो यही चीज जो है आ, मतलब आप लोगों को थोड़ा सा बतानी थी जो Current Affairs से रिलेटेड। उम्मीद है आप लोगों को ये बातें आ, पसंद आई होंगी क्योंकि इसमें सौ टका ईमानदारी से बातें कही गई हैं। और बाकी Current Affairs की क्लासेस अब आपकी जो होगी वो वेंसडे को होगी, वहां पर हम लोग डिस्कस करेंगे अपने Current Affairs में कहां से क्या हम लोग को पढ़ना है, कितना पढ़ना है। अगर कितना पढ़ना है ये भी बात करें तो लगभग कई लोगों के ऐसे प्रश्न रहते हैं, लगभग आपको नाइन मंथ्स का Current Affairs तो करना ही है, जिसमें कि आप इसका एक ट्रेंड समझ लीजिए। लास्ट जो तीन मंथ्स होते हैं, यानी परीक्षा के पास के तीन मंथ्स, परीक्षा के पास के तीन मंथ्स पे आपको ज्यादा फोकस करना है, उससे थोड़ा कम फोकस करना है उसके पीछे के तीन महीने में, और उससे थोड़ा कम फोकस करना है उसके पीछे के तीन महीने में। बस ये एक सिंपल सी स्ट्रेटजी, बहुत ज्यादा इसमें दिमाग नहीं लगाना है, बल्कि सबसे पास में जो महीने हैं उस पर ज्यादा फोकस करना है, उसके पीछे वाले पे थोड़ा कम, उसके पीछे वाले में थोड़ा कम। तो बेसिकली आपको छह महीने पे तो बहुत ज्यादा फोकस करना है। जो आपका हाल फिलहाल के जो पेपर हो रहे हैं यूपीपीएससी द्वारा, उसमें ये देखा जा रहा है कि पिछले छह महीने से जो Current Affairs की संख्या पूछी जा रही है वो काफी ज्यादा है। उसके बाद आप देखिए तो नौ महीने का आदर्श रूप में आपको तैयार कर लेना चाहिए। ठीक है, तो ये सभी कुछ जरूरी बातें हैं जो आपसे साझा करनी थी एक पहली क्लास के तौर पर Current Affairs की। उम्मीद है आपको ये बातें पसंद आई होंगी। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।